हेलो फ्रेंड्स खेसे हैं आप सब वेलकम टू माई चैनल अपना चिला चौकी आज भी बनाऊंगी आम की खटी मीठी आचार जिसे हम आम की लॉंजी भी कहते हैं यह खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता आप इसे बना के वन बीक तक खा सकते हैं यह बिल्कुल भी खील छिल जिया है और इस इस तरह से इसे में इस तरह से में मैंने काट लिया है अब हमें लेना एक पेण बड़ाई इसमें मस्टर्ड ऑल छोम लगता ही काया इसने बार भी यहां वाँ को आप ही जोड़ा सोब को अच्छा आप अच्छा फ्लेवर आता है साथ ही इसमें डालना है मंग्रेला आप छोड़ाएंगे वंपींच हेंग यह वहां ही अच्छा फ्लेवर आता है इन सारे चीजों को हम अच्छे से क्रेकल होने देंगे तो यहाँ पे यह बहुत ही अच्छे से क्रेकल हो गया अब हम इसमें कटा हुआ आम डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से अभी हमें इसमें एक कप के बराबर पानी डालना है साथ ही इसमें half spoon नमक डालेंगे और half spoon के बरावर मिर्च पाउडर मिर्च पाउडर से बहुत ही अच्छा कलर आता है आम की चतनी में इसे अच्छे से mix कर देना है और medium flame पे हमें इसे 2-3 मिनट तक ढख के पकने देना है ताकि आम अच्छे से soft हो जाए तो यहाँ पे मैं इसे cover कर देती हूँ 2-3 मिनट के बाद वापस से इसे check कर देना है तो यहाँ पे 3 मिनट के बाद मैं इसे check कर देना है आप देख सकते हैं बहुत ही soft हो गया है एक हम इस तरह से press कर कर देखेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक कप के बराबर गुर्ड गुर्ड को अच्छे से हम melt होने देंगे तो इसके लिए हमें इसे cover कर देना है ताकि गुर्ड अच्छे से melt हो जाए तो यहाँ पे मैंने इसे cover कर दिया है अब आपस से इसे हम check कर लेते हैं तो यह देखिए बहुत ही अच्छे से गुर्ड हमारा melt हो चुका है अब इसमें हम दो बड़े इस्पून चीनी डालेंगे ताकि इसका टेस्ट बाइलेंस हो जाए साथ ही इसमें हम 1 फोर्थ इस्पून हल्दी पाउडर देंगे इसे color बहुत ही अच्छा आता है इसे अच्छे से mix करने के बाद इसमें हमें डालना है 1 फोर्थ इस्पून भुनावा जीरा पाउडर भुनावा जीरा पाउडर से आम की चटनी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब हम इसमें आफ एस्पून काला नमक डालेंगे इसे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और सबसे लास्ट में हम वन फोर्थ एस्पून चाट मसाला डालेंगे इस तरह से अगर आप यह आम की चटनी बनाएंगे तो यह कीन मानिए बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है इन सारी चीजों को हम एक बार बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसकी कंसिस्टेंसी हमें इतना ही रखना है क्योंकि इसे ठंडा होने के बाद यह और भी गाड़ा हो जाता है तो इसे थोड़ी देर हम अच्छे से उबालाने देंगे उसके बाद हम फ्लेम को आफ क अच्छी लगता है तो यहां पर हमारी आम की खट्टी मीची चट्नी बन के बिल्कुल रेडी है इसे हम ठंडा होने देते हैं अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो इसी तरीके से फ्रेंस आप भी बनाई यह रेसिपी कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जर